नमस्का तो आज आपे हम DLF Limited stock के उपर बात करेंगे और लेटे सबडेट यहाँ पर देखेंगे DLF Limited में देख सेथे कि momentum इस week में काफी बढ़िया रही Stock 900 के उपर तो आ चुका है पर यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर sustain momentum देखने को मिले में stock sustain होता हुआ दिखाई दे रहा है पर उपर के देखेंगे तो कोई impactful news नहीं है पर जो important बात यहाँ पर हम लोग देखने वाले वो clearly आप लोग नजर डालोगे तो यहाँ पर आप देख सेथे यह जो moving average इसकी बात की जाए तो यह जो blue color का moving average है 200 days का moving average orange का 50 और green का 100 तो यह जो बड़ा moving average है उसको support लेने के लिए आए 50 days का moving average और 100 days का moving average साथ में दोनों यहाँ पर 200 moving average को support ले रहे क्योंकि 50 days के moving average ने थोड़ा momentum change किया है पर यहाँ पर और changes लाता है 100 days का moving average तो और बड़ा move बनेगी पर यहाँ पर जो important level है जो किये यहाँ आप देख सेथे कि 950 level break होगी तो और बड़ा momentum आ सकती है stop के अंदर आ सकती है